एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel determination study platform में। आज की इस वीडियो में हम मैथिलीशरण गुप्त जी के जीवन परिचय को देखेंगे। तो ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हम हर बार आता है बोर्ड एग्जाम में कि मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय लिखिए। देखिए, जब भी जीवन परिचय की बात आती है तो उसमें तीन ऑप्शन दिए गए रहते हैं और उन तीन ऑप्शन में अगर कवियों के ऑप्शन आएंगे, कक्षा बारह की अगर बात की जाए तो मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और बात की जाए कि कवियों के जीवन परिचय में कौन कौन से जीवन परिचय पूछे जाते हैं तो मैथिलीशरण गुप्त, महादेवी वर्मा और एक और जीवन परिचय आप तैयार कर लेंगे तो आपका जो जीवन परिचय का जो पाँच नंबर है वो बिल्कुल पक्का हो जाता है। तो इस वीडियो में हम मैथिलीशरण गुप्त के जीवन परिचय के बारे में बताएंगे आपको, जिसमें आपको पाँच नंबर कैसे प्राप्त करना है, इस चीज़ों को हम अच्छे ढंग से आपको बताएंगे और आपको किस तरीके से जीवन परिचय को लिखना है ताकि आपके आसान भाषा और कम समय में हो भी जाए और आपके पूरे पूरे नंबर भी मिल जाए। ठीक है, तो कम ही चीज़ें लिखनी होगी और ज़्यादा नंबर पाना होगा, तो किस तरीके से आप ये, ये संभव हो पाएगा। देखिए, जो जीवन परिचय होता है आप बहुत ही बढ़ा चढ़ा करके भी लिख सकते हैं और छोटा मोटा करके अट्रैक्ट भी कर सकते हैं एग्जामिनर को। तो किस तरीके से आप एग्जामिनर को अट्रैक्ट करेंगे इस वीडियो में हम सिखाने वाले हैं। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखते रहिए। इस जीवन परिचय को पढ़ करके आपको बहुत ही खुशी होगी। पहले बात करते हैं इनके जीवन परिचय की, तो आपके हेडिंग दे देनी है कि जीवन परिचय। उसके बाद से राष्ट्र कवि आपको लिखना है, राष्ट्र कवि मैथिलीशरण गुप्त का जन्म तीन अगस्त सन अठारह सौ छियासी ईस्वी में झांसी जिला के चिरगांव में हुआ था। इनका जन्म किसी भी लेखक या कवि का जीवन परिचय लिखने से पहले, लिखते समय आपको उनका जन्म, जन्म स्थान का अगर नाम पता है तो जन्म स्थान, इनके पिता और माता के बारे में लिखना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, किसी के भी जीवन के बारे में बात किया जाए तो जीवन की जो प्रमुख इकाई होती है वो माता पिता और उसके गांव, जन्मभूमि होती है। तो अब बात करते हैं इसके आगे, इनके पिता का नाम सेठ रामचरण गुप्त था। और जहाँ भी आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें पॉइंट क्लियर हो या दिखाई दे वहाँ पे आपको हाईलाइट कर देना है या ब्लैक पेन से लिख देना है या फिर नीचे अंडरलाइन कर देना है। ठीक है, तो इनके पिता का नाम क्या था? सेठ रामचरण गुप्त था। सेठ रामचरण गुप्त स्वयं एक अच्छे कवि थे। यह एक स्वयं अच्छे कवि थे जिसकी सहायता से गुप्त जी भी, जो हमारे मैथिलीशरण गुप्त हैं, इनको भी बहुत सारे लाभ हुए, यानी कि ये भी अच्छे कवि के रूप में प्रकाशित हुए बाद में। गुप्त जी पर अपने पिता का पूर्ण प्रभाव पड़ा। देखिए वही बात लिखा हुआ है कि गुप्त जी पर अपने पिता का पूरा प्रभाव पड़ा, यानी कि इनको बहुत सहायता मिली। इनके पिता जब कवि थे तो इनको भी कवि बनने में इनकी सहायता मिली। बात करते हैं आगे, पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की प्रेरणा से गुप्त जी ने खड़ी बोली को अपनी रचनाओं का माध्यम बनाया। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की प्रेरणा से गुप्त जी ने खड़ी बोली को अपनी रचनाओं का माध्यम बनाया। आगे क्या लिखना है, गुप्त जी बड़े ही विनम्र, हंसमुख और सरल स्वभाव के व्यक्ति थे। इनके काव्य में भारतीय संस्कृति का प्रेरणादायक चित्र चित्रण हुआ है। ठीक है, अब बात करते हैं, इन्होंने अपनी कविताओं द्वारा राष्ट्रकवि में जागृत तो उत्पन्न की ही, साथ ही सक्रिय रूप से असहयोग आंदोलनों में भी भाग लेते रहे।
जिसके फलस्वरूप इन्हें जेल भी जाना पड़ा, ठीक है। इन्होंने हिंदी साहित्य में तो काम किए ही, इसके अलावा देश की सेवा करने के लिए भी असहयोग आंदोलन में इन्होंने भाग लिया था, जिसके फलस्वरूप इन्हें जेल भी जाना पड़ा। भारत सरकार ने इनकी साहित्य सेवा के लिए गुप्त जी को पद्म भूषण सम्मानित से नवाजा, ठीक है, यानी पद्म भूषण से सम्मानित किया। अब बात करते हैं जीवन के अंतिम क्षणों तक ये निरंतर कार्य करते रहे, ये निरंतर साहित्य साधना में लीन रहे। 12 दिसंबर सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को माँ भारती का यह महान साधक पंचतत्व में विलीन हो गए। इस तरीके से अगर आप लिख देंगे इतना चीज़ तो एग्जामिनर एकदम खुश हो जाएगा, एकदम समझेगा कि लड़का बहुत पढ़ने में तेज है और बहुत अच्छी तरीके से इस जीवन परिचय को लिखा है बखूबी तरीके से। अब बात करते हैं जीवन परिचय लिखने के बाद से आपको रचनाएं कुछ लिखनी होती है, तो सीधे आपको क्या करना है, हेडिंग देनी है रचनाएं, ज़्यादा कुछ नहीं लिखना है। अब रचनाएं हेडिंग देनी है, ठीक है, इतना आपको जीवन परिचय में बस इतना लिखना है। तो इस तरीके से आप जीवन परिचय में लिख दिया। अब रचनाएं हेडिंग देनी है, क्या करना है उसमें, तो देखिए रचनाएं हेडिंग दे करके आपको क्या लिखनी है इसमें, गुप्त जी ने लगभग 40 मौलिक काव्य ग्रंथों में भारत भारती, रंग में भंग, जय जयद्रथ वध, पंचवटी, झंकार, साकेत, यशोधरा द्वापर, जय भारत, विष्णुप्रिया आदि उल्लेखनीय हैं। इनके जो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं इन 40 ग्रंथों में, वो ग्रंथ यहाँ पे हमने लिखा हुआ है, ठीक है। कौन कौन से ग्रंथ हैं? रंग में भंग, जयद्रथ वध, पंचवटी, झनकार, साकेत, यशोधरा, द्वापर, जय भारत, विष्णुप्रिया आदि इनके उल्लेखनीय हैं। अब देखिए साकेत में इन्होंने क्या लिखा था, साकेत क्या है, साकेत क्या है इसके बारे में यहाँ पे हमने लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए इतना चीज़ अगर आप लिख देंगे, इतना चीज़ यहाँ से लेकर के यहाँ तक, तो भी आपके नंबर मिल जाएंगे, और ये लिखेंगे तो और एग्जामिनर अट्रैक्ट हो जाएगा। तो जो साकेत इन्होंने लिखा वो क्या है, यह एक उत्कृष्ट महाकाव्य है जो श्री रामचरितमानस के बाद राम काव्य का प्रमुख स्तंभ है, ठीक है। रामचंद्र रामचरितमानस के बाद से ये साकेत जो है प्रमुख स्तंभ है उसका काव्य का। भारत भारती की बात कीजिए तो भारत भारती क्या है, इसमें भारत की दिव्य संस्कृति और गौरव का मान गान किया गया है, ठीक है, गान किया गया है। यशोधरा की बात की जाए तो यशोधरा क्या है हमारा, यशोधरा क्या है, इनमें इसमें बुद्ध की पत्नी यशोधरा के चरित्र को उजागर किया गया है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आपको रचनाएं में लिखनी है और आपके पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे, ये मेरी पूरी गारंटी है। पाँच नंबर आपको पक्का करना है तो इस जीवन परिचय को अभी नोट कीजिए और सारे जीवन परिचय को रट जाइए, जितना हमने इसमें लिखा हुआ है उसको रट जाइए। मैथिलीशरण गुप्त का जीवन परिचय एक महत्वपूर्ण जीवन परिचय है, इस जीवन परिचय को याद करना आपके लिए बेहद जरूरी है। तो इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो में बताए गए सारी चीज़ों को लिख लीजिए और उसको याद कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। पिछले और भी किसी कवियों और लेखकों का जीवन परिचय पाना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, और नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में हमने कुछ जीवन परिचय दिया हुआ है तो वहाँ से जाकर देख लें कि आपके सिलेबस में कौन-कौन से जीवन परिचय हैं और उन जीवन परिचय को पढ़ ले जाएं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।